मानो ना मानो फिल्म इंडस्ट्री ट्रेंड सेटर है। फिल्म इंडस्ट्री के लोगों पर आम जनता की नज़र रहती है और वैसा ट्रेंड बन जाता है जो फिल्म इंडस्ट्री के लोग करते हैं। इसी बीच Bharati Singh ने भी एक काम किया है, लेकिन Bharati Singh इस काम के लिए ट्रेंड सेटर नहीं बल्कि अब जज हो चुकी है और ट्रोल हो चुकी है। Bharati Singh ने हाल ही में बच्चे को जन्म दिया और बच्चे के जन्म के 12 दिन बाद ही Bharati Singh काम पर लौट गई। ये देखकर जहां एक तरफ लोग खुश हुए और भारती को कहा कि बड़ी स्ट्रांग है कि इतनी जल्दी रिकवर भी हो गई और बच्चे को छोड़कर काम पर आई है, तो भारती बहुत हार्ड वर्किंग है। वहीं कई लोगों ने Bharati Singh को लालची भी कहा है। एक यूज़र ने कहा कि बच्चे की ज़िंदगी में चाहे माँ की जगह नैनी ले ले, लेकिन शो में भारती की जगह किसी और को नहीं जानी चाहिए, इसीलिए भारती फिर से लौट आई। एक और यूज़र ने कहा कि बच्चे को एक हाई पेड नैनी की ज़रूरत नहीं है, बल्कि माँ के प्यार की ज़रूरत है, उसे माँ का प्यार दो। कुछ लोगों ने ये भी कहा कि आम ज़िंदगी में जहां लोग प्रेगनेंसी के बाद 40 दिन का तो ब्रेक लेते ही हैं, 40 दिन से पहले वो घर से नहीं निकलते, वहीं Bharati Singh कैसे बाहर आ गई। एक और यूज़र ने कहा कि ये बात ना प्रोफेशनलिज्म की है ना ही कमिटमेंट की। आपके शरीर में एक बहुत बड़ा बदलाव हुआ है, आपने एक बच्चे को जन्म दिया है, उस हिसाब से आपकी बॉडी कम से कम 40 दिन रेस्ट मांगती है, शरीर को रेस्ट की ज़रूरत है, एटलीस्ट शरीर के साथ तो खिलवाड़ मत करो। एक और यूज़र ने कहा कि being a celebrity Bharti Singh चाहे ये समझ रही होगी कि उन्होंने ट्रेंड सेट किया है, लेकिन Bharati Singh ने ये गलत एग्जाम्पल सेट किया है। आज की जनरेशन Bharati Singh को देखेगी और वो भी 12 दिनों बाद काम पर लौटेगी और ऐसा करने पर अपने आप को स्ट्रांग और हार्ड वर्किंग बताएगी, जबकि साइंटिफिकली ये गलत है। एक इंसान की बॉडी को रेस्ट चाहिए और बच्चे के साथ माँ जो समय गुजारती है वो यही बचपन का समय होता है। लेकिन इस तरह की चीज़ें देखकर जिस तरह से लोग करियर ओरिएंटेड हो रहे हैं, उस तरह से कह सकते हैं कि माँ के पास जो बच्चे के लिए वक्त था वो वक्त भी अब करियर खाता जा रहा है।